जो तीज का पवित्र त्यौहार है वो भाद्र पक्ष की शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है, जो कि इस वर्ष नाइन्थ ऑफ सितंबर को पड़ रही है। इस दिन जो सुहागिनें हैं वो अपने पति की लंबी आयु के लिए व्रत रखती है, निर्जला व्रत रखती है। कुछ कुंवारी कन्याएं भी अपने पति के लिए एक अच्छे वर की इच्छा के लिए भी व्रत रखती हैं। जो ये व्रत रखा जाता है उसमें पूरा दिन व्रत रखा जाता है, सोलह श्रृंगार किया जाता है। शाम को गणेश भगवान जी की, माँ पार्वती की और भोले बाबा की पूजा की जाती है। इस वर्ष जो सबसे अच्छी बात पड़ रही है वो लक्ष्मी योग बन रहा है और कन्या लग्न में बन रहा है। जो व्रत का शुभ मुहूर्त आ रहा है वो प्रदोष काल में पूजा की जाती है। जो मुहूर्त आ रहा है वो पाँच बज के दस मिनट से शुरू हो रहा है और सात बज के पंद्रह मिनट तक रहेगा। जो सुबह उठ के पूजा का मुहूर्त आ रहा है वो चार बजे से लेके छः बजे तक रहेगा, यानी दस तारीख को जो सुबह उठ के पूजा की जाएगी वो चार बजे से छः बजे के अंदर की जाएगी, उसके बाद पारण किया जाएगा। अब बात करते हैं कि इस दिन पूजा क्यों की जाती है और क्या विधि विधान है। जो पूजा की जाती है ये जैसे मैंने आपको बताया कि सुहागिनें जो है पति की लंबी आयु के लिए करती हैं। हम्म। इस दिन जो सुहागिनें हैं वो भोले बाबा और माँ पार्वती की मिट्टी के आ, की प्रतिमा बनाती हैं, या तो बाज़ार से ले आती हैं या घर पे खुद बनाती हैं। फिर उनकी पूजा अर्चना करती हैं। उस पूजा अर्चना में सबसे पहले तो वो खुद सोलह श्रृंगार करती हैं, हाथों में मेहंदी लगाती हैं, पैरों में आलता लगाती हैं, या कुछ सुहागिनें पैरों में मेहंदी भी लगाती हैं। चूड़ियाँ खरीदती हैं, सुहाग का सामान खरीदती हैं और वही सुहाग का सामान माता रानी को चढ़ाया जाता है, क्योंकि जो शिव परिवार है वो ही संपूर्ण परिवार है। तो सबसे पहले गणेश जी की पूजा की जाती है, उसके बाद शिव परिवार की पूजा की जाती है। इस पूजा में पूजा करने के बाद जो उनकी कथा पढ़ी जाती है तीज की, वो कथा पढ़ी जाती है और उसके बाद जो प्रसाद है वो घर के व्यक्तियों को दिया जाता है। तो आशा करती हूँ कि भोले बाबा और माँ पार्वती आप पे कृपा दृष्टि बनाए रखें, माता का आशीर्वाद आप लोग पे आए और जिस इच्छा से आपने ये व्रत रखा है वो पूर्ण हो। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। नमस्कार।